नमस्कार दोस्तों, आप crime tak देख रहे हैं। बात करते हैं आज एक ऐसे बाबा की जिसको लेकर हंगामा बरपा हुआ है। बाबा का नाम है जो जूनागढ़ के महामंडलेश्वर हैं और जिनका नाम है यति महाराज। जी हाँ, ये वही बाबा है जिनको लेकर अब हंगामा बरपा है। यति नरसिंहानंद महाराज है जिन जो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में जिनका एक मंदिर है। मंदिर का नाम है गाजियाबाद के डासना में शिवशक्ति धाम मंदिर, जहां पर एक विशेष समुदाय के लिए टिप्पणियां भी की गई है। और बाबा जो है वो जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर भी हैं, यानी नरसिंहानंद महाराज। लेकिन बाबा अक्सर विवादों में रहते हैं। हरिद्वार में एक धर्म संसद हुई, तब बाबा का नाम प्रकाश में आया। दरअसल कई सारे लोगों को बुलाया, कई पैगम, कई सारे धार्मिक अनुयायियों को बुलाया वहां पर, और तब भी एक विशेष समुदाय के खिलाफ बाबा ने टिप्पणी की, जिसको लेकर मुकदमा भी दर्ज हुआ। महिलाओं के खिलाफ भी कई बार अभद्र टिप्पणी की, यहां तक कि इनके जो मंदिर में एक विशेष समुदाय का बच्चा पानी पी रहा था, उसकी पिटाई की गई, उसकी वीडियो बनाई गई और बाबा ने उस पर कोई अफसोस नहीं जताया। यानी कि बाबा शुरुआत से ही इस तरह की हरकतों में शामिल रहे हैं और इसको लेकर अब पुलिस उनको ढूंढ रही है। ताज़ा मामला उनतीस सितंबर का हम सबको पता है। दरअसल बाबा ने फिर एक टिप्पणी की, एक विशेष समुदाय के खिलाफ टिप्पणी की, विशेष धर्म के खिलाफ टिप्पणी की, जिसको लेकर मुकदमा दर्ज हुआ गाजियाबाद में, जिसको लेकर मुकदमा दर्ज हुआ हैदराबाद में। साइबर सेल इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है, लेकिन बाबा तब से गायब है। कहां गए हैं बाबा और ऐसे बयान क्यों देते हैं? क्यों बार-बार सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करते हैं बाबा? इसको लेकर ये वीडियो उसके इर्द गिर्द ही घूमती रहेगी। पहले मैं आपको बता दूं, दरअसल बाबा पहले इंजीनियर थे, रूस में पढ़ाई करके आए हैं। इसके अलावा कई विदेशी कंपनियों में इन्होंने काम किया है, फॉरेन कंट्री में भी कई बार रहे हैं। लेकिन अचानक 25 सालों से इनकी जो आस्था है वो धर्म के प्रति ज़्यादा हो गई और शिव शक्ति धाम मंदिर है, वहाँ पर ये पूजा पाठ करने लगे और धीरे धीरे उस मंदिर के मेन पुजारी ये बन गए हैं और वहाँ पर एक विशेष समुदाय के खिलाफ इन्होंने लिख दिया है। इसको लेकर सोशल मीडिया पर अक्सर कई सारी वीडियोस भी वायरल हुई, कई सारी फुटेज भी आई। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, यति नरसिंहानंद जो महाराज हैं ये सिर्फ टिप्पणियां ही नहीं करते हैं, ये महिलाओं का अपमान भी करते हैं। इनकी कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। बार बार इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होता है, लेकिन ठोस कार्रवाई नहीं होती। या तो मुकदमा दर्ज होता है, ये गिरफ्तार होते हैं, फिर बेल आउट हो जाते हैं। ताज़ा मामला जैसे मैंने आपको बताया उनतीस सितंबर का, जब इन्होंने एक विशेष समुदाय के खिलाफ फिर टिप्पणी की। अब इसको लेकर पुलिस इनको ढूंढ रही है, क्योंकि विशेष समुदाय के लोग इनके मंदिर में पहुंच गए और वहां पर हंगामा किया डासना में। बाबा जो है वो गायब है और कहाँ है ये भी नहीं पता है। ये बताते हैं कि महिलाओं के प्रति अभद्रता पर इनको गिरफ्तार किया गया था। हेट स्पीच का मामला भी 2022 का इनके खिलाफ है। एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के खिलाफ ये बयान देते हैं। ये मामला दर्ज हुआ था 2022 में। ये बताते हैं बुलंदशहर के रहने वाले हैं बाबा, लेकिन जैसे मैंने बताया इनका प्रोफाइल बहुत हाई है। कभी आ, ये रशिया में भी इंजीनियरिंग की इन्होंने पढ़ाई की है और उसके बाद ये वापस आ गए, फिर बाबा बन गए। अचानक इनका धर्म के प्रति इनकी जागृति हुई और अब ये पुलिस के लिए परेशानी क्रिएट कर रहे हैं। ये सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ रहे हैं, इस तरह का आरोप पुलिस लगा रही है और इनकी तलाश की जा रही है। ये खबर आपको लग रहा होगा मैंने क्यों ये वीडियो बनाई, इसलिए बनाई क्योंकि लगातार ये खबर वायरल है और इसको लेकर तमाम जगहों पर चर्चाएं हो रही हैं। जो मंदिर है मैं आपको बता दूं, डासना का मंदिर है, शिव शक्ति धाम मंदिर, जहां के महंत हैं और जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर भी हैं ये, जैसे मैंने आपको पहले बताया। इसको लेकर अब तरह तरह की बातें की जा रही हैं। बाबा ऐसा क्यों बोलते हैं, कौन इनको बैक कर रहा है, बार बार मुकदमे भी हो रहे हैं। इन्होंने एक धर्म संसद का आयोजन किया था हरिद्वार में, जहां पर देश विदेश से लोग आए थे, जो धर्म के उपासक हैं, बड़े बड़े विद्वान लोग हैं, वो वहां पहुंचे थे। लेकिन वहां भी इन्होंने एक विशेष समुदाय के खिलाफ टिप्पणी कर दी, जिसको लेकर ये मुश्किलों में फंस गए। अक्सर महिलाओं का अपमान करते रहते हैं, इनके खिलाफ इसको लेकर मुकदमा भी दर्ज हुआ। लेकिन अब ये चर्चा में क्यों इतना ज़्यादा आ गए हैं? चर्चा में इसलिए आ गए क्योंकि अब लगातार ये घटनाएं काफ़ी सारी हो गई हैं और अब पुलिस इनको सरगर्मी से तलाश कर रही है। ताज़ा मामला जो है वो जैसे मैंने आपको बताया गाज़ियाबाद और हैदराबाद से जुड़ा है, जहां पर इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। कुछ लोगों ने हंगामा भी किया इनके मंदिर में जाकर, क्योंकि उनका कहना है कि बाबा मानते नहीं हैं। इसको लेकर जो गाज़ियाबाद पुलिस के अफसर हैं वो कहते हैं इनको भी अब तक हमने हिरासत में नहीं लिया है, ना ही इनको अरेस्ट किया है, इनकी तलाश लगातार की जा रही है। ऐसे में पुलिस का कहना है कि 4 अक्टूबर शुक्रवार के दिन डासना मंदिर के बाहर सड़क पर कुछ लड़के आकर हल्ला कर रहे थे। इस सूचना पर मंदिर परिसर में मौजूद पुलिस ने उन्हें खदेड़ दिया, क्योंकि अब एक्शन का रिएक्शन हो रहा है और कहीं ना कहीं इसको लेकर तमाम जो धार्मिक नेता हैं वो कमेंट्स कर रहे हैं। एक संगठन है जमीयत उलेमा अ हिंद, उसने गिरफ्तारी की मांग की है। संगठन का कहना है कि इस मामले में केवल एफआईआर दर्ज करना काफी नहीं। इससे पहले हम आपको बता दें, आम आदमी पार्टी के एक नेता हैं अमानतुल्लाह खान, जामिया नगर थाने में इनके खिलाफ शिकायत दी थी, तब भी इनके खिलाफ मामला था हेट स्पीच का। इस तरह के तमाम मामले इनके खिलाफ हैं और ये अक्सर सुर्खियों में रहते हैं, सोशल मीडिया पर छाए रहते हैं। अब इनकी पुलिस तलाश कर रही है। हम अपील यही करते हैं अपने दर्शकों से और तमाम लोगों से कि सांप्रदायिक सौहार्द हमेशा बना रहना चाहिए। हमें हर धर्म की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और अगर कोई इस तरह की हरकत करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि पुलिस ने इस मामले में मुकदमा दर्ज किया है, गाजियाबाद पुलिस ने, यानी योगी सरकार ने। अब ऐसे में देखना होगा आने वाले वक्त में इनके इनको कब तक गिरफ्तार किया जाता है, क्योंकि ये हैबिचुअल ऑफेंडर हैं, लगातार इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं, जब इनसे पूछताछ होगी तो और चीज़ें साफ होंगी। वीडियो दोस्तों कैसी लगी जरूर बताइएगा।